I spoke to Bhatt साहब क्योंकि वो मेरे लिए एक फादर फिगर है contrary to what people have made out of our relationship अगर आप चैट्स पढ़ेंगे तो वो मुझे चाइल्ड बुलाते हैं और मैं उन्हें सर मैंने उन्हें फ़ोन किया बोलने के लिए कि सर मेरे में अब दम नहीं रहा। मैं आगे कैसे बढ़ूं? मैं क्या करूँ? मुझे निकाल दिया उसने। अब मैं क्या करूँ? उन्होंने बोला, अपने डैड के बारे में सोचो। थिंक अबाउट योर फादर उनके लिए स्ट्रांग रहो। तुम नहीं टूट सकती। यही कॉन्वर्सेशन को मिसकंस्ट्रू करके पहले तो मुझे उनकी गर्लफ्रेंड बना दिया है। उनकी बेटी मेरी उम्र की है। chat में लिखा है चाइल्ड और सर दूसरी बात, क्या मैं किसी से सलाह भी नहीं ले सकती अगर मैं टूटू तो? क्या कोई मुझे ये नहीं बोल सकता कि डोंट ब्रेक बी स्ट्रांग ये क्राइम है? पहले मतलब उसी दिन एट सम पॉइंट और जी हाँ भट्ट साहब से मेरी काफ़ी लगातार बात होती आई है जब से मैंने उनके साथ पिक्चर की है। इनफैक्ट सुशांत और भट्ट साहब का रिश्ता भी बहुत खास था। वो उन्हें आ, मेरे परे जानते थे। सुशांत भट्ट साहब को 2018 में मेरे परे मिले हैं। आ, उनकी कोई फ़िल्म के लिए बात हुई होगी। सुशांत ने बाकायदा ट्वीट भी किया है कि भट्ट साहब से मिलके मुझे इतना अच्छा लगा कि प्यार आ गया। ये एक ट्वीट है। उसकी बात कोई क्यों नहीं सुनता? No and even if he did it would have not worked आप तो जानते ही होंगे। It's not quite easy to tell someone to leave and they just listen ये दिल का मामला है ये कोई मज़ाक नहीं है। uh, आज मैं भी अपने छोटे भाई को बोलूँ कि आप अपने रिलेशनशिप छोड़ दो। थोड़ी ना वो मेरी बात मानेगा। भट्ट साहब टोल्ड मी कि you can not break down to this level the next level is medication think about your father be strong आप नहीं टूट सकती हैं इस तरह। यूरोप के ट्रिप जाने वाले दिन सुशांत ने मुझे बोला कि और आ, सबको बताया कि उसको फ़्लाइट में बैठने से बहुत क्लॉस्ट्रोफोबिया है और उसके लिए वो एक दवाई लेता है आ, जिसका नाम है मोडाफिनिल। और आ, उसके पास वो दवाई हमेशा रहती थी और उसने फ़्लाइट जाने से पहले वो खुद ही ले ली। He didn't even have to get a prescription उनको नहीं लेना पड़ा क्योंकि उनके पास ऑलरेडी वो दवाई थी। प्रॉबेबली uh, हर फ़्लाइट से पहले वो लेते होंगे। और वहाँ पहुँच के uh, पहले हम पेरिस लैंड हुए वहाँ तीन दिन हम लोग रूम वो सुशांत रूम से नहीं निकला।